Hello friends, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम Perspective on International Relation And World History का जो एक चैप्टर था, अंतर्राष्ट्रीय संबंध का अध्ययन, उद्भव और ऐतिहासिक विकास, उसका Part 2 आज के इस video में हम देखेंगे। हो सकता है जो अदर स्टूडेंट्स हैं जिनका ये सब्जेक्ट ना भी हो, बट हो सकता है सिलेबस अगर मैच कर रहा है आपका, तो आप भी जो दूसरे सब्जेक्ट के स्टूडेंट हैं अगर उनका सिलेबस मैच करता है तो आप भी इस video को देख सकते हैं। तो इसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी बना दिया था, फर्स्ट पार्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट था और सेकंड पार्ट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ दोनों ही पार्ट को आप ज़रूर देखें। तो आज हम सेकंड पार्ट को देखेंगे। आज के इस video में हम सबसे पहले बात करेंगे कि आखिर अंतर्राष्ट्रीय संबंध का क्या अर्थ है, क्या इसकी मीनिंग होती है। अंतर्राष्ट्रीय संबंध से तात्पर्य दो या अधिक राष्ट्रों के मध्य संबंधों के स्वरूप से है, जिसमें राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक एवं सामरिक संबंध स्थापित होते हैं। दो या दो से अधिक राष्ट्रों के मध्य संबंधों का निर्धारण अनेक पहलुओं के द्वारा होता है, जिसमें शामिल हैं राष्ट्र की शासन व्यवस्था, भौगोलिक अवस्थिति, संसाधनों की उपलब्धता, सामाजिक संरचना, सांस्कृतिक विकास क्रम, विचारधारा एवं ऐतिहासिक मूल्य इत्यादि। देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संबंध का जो अर्थ है, जो मीनिंग है, वो ये है कि दो या दो से अधिक देशों के बीच जो रिलेशन होते हैं उसे हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध कहते हैं, कहते हैं। बट यहाँ पे एक बात ध्यान देना, ये जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध होते हैं, International Relation होते हैं, वो कई, वो कई सारे पहलुओं से जुड़े होते हैं। वो सांस्कृतिक भी हो सकते हैं, आर्थिक भी हो सकते हैं, राजनीतिक भी हो सकते हैं। अभी ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर हम समझेंगे कि आखिर अंतर्राष्ट्रीय संबंध और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति दोनों ही शब्दों में क्या अंतर है। आपने कई बार सुना होगा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, International Relation. तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में क्या अंतर होता है, अब हम ये समझते हैं। जब हम ये समझ लेंगे, दोनों ही अंतर, दोनों के ही अंतर को, डिफरेंस को जब हम समझ लेंगे तो हमें काफ़ी अच्छे से अंतर्राष्ट्रीय संबंध का मतलब समझ में आ जाएगा। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय संबंध शब्द राष्ट्रों के आपसी संबंधों के सब पहलुओं का वर्णन करता है, चाहे वे राजनीतिक हों या गैर राजनीतिक, शांति में हों या युद्ध में, आर्थिक हों या भौगोलिक, सरकारी हों या गैर सरकारी। जबकि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति शब्द राष्ट्रों के केवल राजनीतिक संबंधों का ही निरूपण करता है।
दूसरे शब्दों में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के राजनीतिक पहलुओं को अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहा जा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की व्यापकता के कारण उसके अंतर्गत वे सब भी, वे संबंध भी आते हैं जो राजनीतिक नहीं हैं। देखो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का जो मतलब होता है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का मतलब होता है कि ऐसे अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो कि सिर्फ राजनीति से जुड़े हुए हैं। पॉलिटिकल, जितने भी पॉलिटिकल रिलेशन होते हैं वो होते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। अंतर्राष्ट्रीय जो पॉलिटिक्स होती है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, उसका मतलब होता है कि एक देश के दूसरे देश के साथ जो पॉलिटिकल रिलेशन है, राजनीतिक संबंध है। राजनीतिक संबंध का मतलब होता है कि एक दूसरे के देश में वो राजदूत भेजते हैं, एक दूसरे से वो बातचीत करते हैं कि मतलब पॉलिटिकल से, राजनीति से संबंधित ही उनके संबंध होते हैं। अपने प्रतिनिधि एक दूसरे देश में भेजते हैं, तो ये पॉलिटिकल रिलेशन होता है। तो ये जो राजनीतिक संबंध होते हैं इसी को हम कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। दो या दो से अधिक देशों में ये, ये जो संबंध होते हैं इसे कहते हैं हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति। बट जब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध की, तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध बहुत बड़े लेवल पर होते हैं, बहुत व्यापक होते हैं। कैसे? अब अंतर्राष्ट्रीय संबंध में राजनीतिक, सांस्कृतिक, आर्थिक, शांतिमय, युद्ध वगैरह ये सारे संबंध शामिल होते हैं। अब पाकिस्तान के साथ हमारा कोई पॉलिटिकल रिलेशन नहीं है, ना कि बराबर है पॉलिटिकल रिलेशन। हम कोई पॉलिटिकल रिलेशन नहीं रखना चाहते क्योंकि वो आतंकवाद को बढ़ावा दे रहा है। बट फिर भी भारत और पाकिस्तान के के जो संबंध हैं वो कैसे हैं? वो युद्ध में संबंध हैं। कैसे संबंध? शांतिप्रिय संबंध नहीं है, बट संबंध हैं। संबंध चाहे शांतिप्रिय हो, पीसफुल हो या ना हो, उसे हम कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंध। तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध बहुत व्यापक होता है। संबंध चाहे अच्छे हों, बेकार हों किसी भी देश के साथ, या किसी भी देश के साथ सांस्कृतिक संबंध हो, आर्थिक संबंध हो। चाइना के साथ हमारे पॉलिटिकल रिलेशन कुछ खास अच्छे नहीं हैं, बट चाइना के साथ हमारे सांस्कृतिक संबंध, वो सॉरी, आर्थिक संबंध काफ़ी मजबूत हैं। आर्थिक रूप से हम काफ़ी लेन देन करते हैं। तो ये अंतर्राष्ट्रीय संबंध इसे हम कहते हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय संबंध में सारी चीज़ें आ जाती हैं। अब क्लियर हो गया होगा, अंतर्राष्ट्रीय संबंध में काफ़ी चीज़ें आती हैं और जो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति है वो सिर्फ राजनीति से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध का क्या मतलब होता है समझ में आ गया होगा कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध का मतलब है कि दो या दो से अधिक देशों के बीच जो आपसी संबंध होते हैं, सांस्कृतिक हों, आर्थिक हों, चाहे शांतिप्रिय संबंध हो, युद्ध वाले संबंध हो, कैसे भी संबंध हो, तो उन्हें हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध कहते हैं। इसके अलावा अब जो सिर्फ राजनीतिक संबंध होते हैं तो उसे हम अंतर्राष्ट्रीय राजनीति कहते हैं।
तो यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर होंगी। अब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय संबंधों से संबंधित तीन स्तरों की। देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय संबंध में यानी कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में जब कोई घटना घटती है, कुछ भी होता है अंतर्राष्ट्रीय पॉलिटिक्स में, अंतर्राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, इंटरनेशनल लेवल पर कुछ भी होता है, तो यहाँ पर तीन स्तर दिए गए हैं जिसके द्वारा हम समझ सकते हैं कि आखिर वो घटना क्यों घटी घटी। जैसे कि यूक्रेन पर रशिया ने हमला कर दिया, अटैक कर दिया। अब आप जानना चाहते हैं डिटेल में कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, आखिर ये घटना क्यों घटी। तो तीन लेवल्स हैं। एक पहला इंडिविजुअल लेवल जिसे व्यक्तिगत लेवल कहते हैं, फिर दूसरा एक स्टेट लेवल है, राज्य स्तर का लेवल है, और फिर तीसरा इंटर, एक इंटरनेशनल लेवल होता है। आखिर परिस्थितियाँ कैसी हैं, पूरी अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियाँ कैसी हैं। तो ये लेवल्स होते हैं जिसके द्वारा हम किसी घटना की व्याख्या कर सकते हैं कि आखिर इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, इंटरनेशनल International Relation में वो घटना क्यों घटी। जैसे कि आप कह सकते हो कि ये जो अटैक हुआ यूक्रेन पर, उसका एक कारण पुतिन खुद है, कि क्योंकि पुतिन का व्यक्तित्व ही कुछ ऐसा है कि उसने अपनी पावर दिखाने के लिए उसके ऊपर अटैक किया। उसके अलावा आप कह सकते हैं कि रशिया रशिया की पॉलिसी रही है कि जो नाटो है वो उसके, उसका विरोध ना कर सके या नाटो रशिया के पास ना आ सके, इसलिए भी रशिया अपनी सुरक्षा को लेकर काफ़ी सतर्क रहता है, इसलिए भी उसने आक्रमण किया या अटैक किया। तो इसके कई सारे रीज़न हो सकते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है कि यहाँ पर अब हम बात करने जा रहे हैं तीन स्तरों की। तीन स्तरों का ये विश्लेषण का सिद्धांत है जो कि वॉल्टर्स के द्वारा दिया गया है। अब हम इसकी बात कर रहे हैं, क्या इंपॉर्टेंस है वो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बता दिया कि इसके द्वारा हम अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं को जो घट रही हैं उसकी काफ़ी अच्छे से व्याख्या कर सकते हैं। जब आप इसको समझ जाएंगे तो काफ़ी बेटर तरीके से आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। और एक इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर जितने भी नोट्स दिए जा रहे हैं आपको वो हो सकता है थोड़े से डिफ़िकल्ट हो, बट फिर भी आपका मेन फोकस होना चाहिए समझने पर। जब आप मेरी बात को सुनेंगे, जब मैं आपको समझा दूंगा, तो आप काफ़ी बेटर तरीके से अपनी लैंग्वेज में काफ़ी अच्छा, काफ़ी आसान तरीके से आप अपना आंसर लिखकर आ पाएंगे। तीन स्तरीय विश्लेषण, थ्री लेवल्स एनालिसिस, ये सबसे ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो प्लीज़ इसको ध्यान से सुनें। ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको पढ़ाया ही जाएगा। I R जब आप पढ़ते हैं तो ये आपको हमेशा पढ़ाया जाएगा International Relation में। अंतर्राष्ट्रीय संबंध के अंतर्गत तीन विभिन्न स्तरों पर अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का विश्लेषण किया जाता है। यह विचार मुख्यतः केनेथ वॉल्टर्स से संबंधित है, जिन्होंने अपनी पुस्तक man the state and war में राज्यों के युद्ध के प्रति व्यवहार और निर्णयों को समझने के लिए तीन स्तरों का विश्लेषण प्रतिपादित किया।
इसके अंतर्गत वॉल्टर्स ने उन तीन स्तरों या पक्षों की बात की जिन पर राज्य एवं उनके निर्णय निर्माता अपनी विदेश नीति तय करते हैं। देखो दोस्तों, इसे ध्यान से समझो, थ्री लेवल्स एनालिसिस, तीन स्तरीय विश्लेषण क्या है। देखिए, एक दार्शनिक हैं, एक विचारक हैं केनेथ वॉल्टस, इन्होंने ये विचार दिया है। ये तीन लेवल्स का जो विचार है, तीन स्तरों का ये दिया है। इन्होंने कहा है कि ये तीन स्तर होते हैं, तीन लेवल होते हैं, तीन स्टेप होते हैं जिसके तहत किसी देश की नीति बनाई जाती है या किसी देश के द्वारा निर्णय लिए जाते हैं। मतलब कहने का है कि ये तीन स्तर हैं। अब हम तीनों ही लेवल्स को वन बाय वन पढ़ेंगे, बट ये कहते हैं कि ये तीन लेवल्स हैं जो डिसाइड करते हैं कि किसी देश का निर्णय किस तरह का होगा या कोई घटना विश्व में घटी है तो वो क्यों घटी है, आखिर उसके पीछे क्या रीज़न था। मान लीजिए कि अमेरिका अफगानिस्तान से पीछे हट गया, अब अमेरिका अफगानिस्तान में नहीं है, तो आखिर क्या रीज़न था, इसे हम ये, ये जो तीन लेवल्स हैं, ये तीन लेवल्स के द्वारा अच्छे से समझ सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि आखिर इन तीन लेवल्स का क्या इम्पोर्टेंस है। तो इन तीनों लेवल्स की इम्पोर्टेंस ये है कि इसके द्वारा किसी विश्व की घटना को समझा जाता है कि आखिर उस वो घटना हुई तो विश्व में, तो आखिर उसके क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो स्तर है, लेवल है, जिसका नाम है विश्लेषण का व्यक्तिगत स्तर, इसे इंडिविजुअल लेवल भी कहते हैं। तो व्यक्तिगत स्तर, व्यक्ति। वॉल्टर्स के मुताबिक व्यक्ति विश्लेषण का प्रथम स्तर होता है, अर्थात संघर्षों की उत्पत्ति व्यक्ति या मानव व्यवहार और राजनीतिक निर्णय निर्माता के व्यक्तित्व से होती है। अतः विश्लेषण का प्रथम स्तर मानव व्यवहार पर केंद्रित है। निर्णय निर्माताओं के रूप में व्यक्ति ही विदेश नीति का निर्धारण करते हैं और ये विदेश नीति ही वैश्विक व्यवस्था में राज्यों के व्यवहार को सुनिश्चित करती है। यहाँ ध्यान दीजिए दोस्तों, जो नोट्स हैं वो डिफ़िकल्ट हैं, बट नोट्स को मैं समझाऊंगा तो आपको समझने के लिए यहाँ पर video में थोड़ा सब्र रखना है, ठीक है। नोट्स डिफ़िकल्ट हैं और रहेंगे डिफ़िकल्ट, बट मैं जब आपको समझाऊंगा तो काफ़ी ईजी हो जाएगा। इस स्तर के अंतर्गत ध्यान का मुख्य केंद्र मानव की प्रकृति एवं व्यवहारगत पैटर्न होते हैं। वॉल्टर्स के अनुसार व्यक्ति का स्वार्थवादी, स्वहित केंद्रित, आवेगशाली व्यवहार ही संघर्षों को जन्म देता है। यह स्तर ये स्थापित करता है कि युद्धों की उत्पत्ति के पीछे मानव व्यवहार ही कारण है या किसी राजनेता का व्यक्तित्व, जैसा कि हम इराक में सद्दाम हुसैन और जर्मनी के हिटलर के संदर्भ में देख सकते हैं। अब ध्यान से समझो दोस्तों, व्यक्तिगत लेवल कुछ भी नहीं है, बहुत ईजी है, बहुत आसान है। देखो, इंडिविजुअल पहला जो सबसे लेवल है वो है व्यक्तिगत लेवल, इंडिविजुअल लेवल। इसमें कहा जाता है कि कोई भी डिसीज़न अगर लिया जाता है तो उसमें व्यक्ति की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। यहाँ पर कहा जाता है कि जैसे कि जो डोनाल्ड ट्रंप थे पहले अमेरिका के राष्ट्रपति, तो अगर कोई डिसीज़न लिया जा रहा है तो इसमें उनके व्यक्तित्व का भी प्रभाव है। कहा जाता है कि कई बार जो व्यक्ति होते हैं वो आवेगशाली होते हैं, उनमें क्रोध होता है या उनमें ऐसी भावना होती है जिससे वो व्यक्ति महान बनना चाहता है। तो व्यक्तिगत लेवल कहता है कि व्यक्ति के अंदर जो खासियत होती है उसके कारण भी डिसीज़न लिए जाते हैं। जैसे कि ये कहते हैं कि सद्दाम जो हुसैन था, सद्दाम हुसैन जो था, उसने जो इराक का ये जो शासक था सद्दाम हुसैन, इसने आपको पता होगा कुवैत पर, कुवैत को अपने अंडर में करने की कोशिश की थी। तो इसमें ये जो घटना हुई थी कि कुवैत को इराक ने अटैक करके अपने हिस्से में मिलाने की जो कोशिश की थी, अगर कहा जाए कि आखिर इसका क्या कारण था, तो इसका एक कारण था व्यक्तिगत स्तर। जो सद्दाम हुसैन था उसका व्यक्तित्व ही ऐसा था, उसकी पर्सनैलिटी ही ऐसी थी कि वो दूसरे देश पर, दूसरे देश को जो पड़ोसी देश हैं उनको अपने अंडर में करना चाहता था, अपने आप को शक्तिशाली दिखाना चाहता था। तो जो व्यक्तिगत स्तर है इसकी एक अलग ही इम्पोर्टेंस होती है। इसके अलावा हिटलर, तो हिटलर ने जो डिसीज़न लिए वो पूरे स्टेट, पूरे विश्व में क्या घटनाएँ घट रही हैं उसको देख कर लिए कि अपने व्यक्तित्व को देख कर लिए। जब हम इंडिविजुअल लेवल को देखते हैं तो साफ-साफ पता चलता है कि हिटलर का व्यक्तित्व ही इतना, मतलब इतना ऐसा व्यक्तित्व था जिसमें बहुत ही कड़े नियम बनाए गए थे, बहुत ही कड़ा डिसिप्लिन था। तो ये उसके व्यक्तित्व के कारण ही था। हिटलर ने दूसरे देश पर आक्रमण किया तो उसके, उसका एक रीज़न ये भी था कि, कि जो हिटलर है वो अपने आप को बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ मानता था। हिटलर ने यहूदियों पर अत्याचार किया, उनका नरसंहार किया, बड़े लेवल पर उन्हें मार डाला। तो उसका एक जो कारण था, तो उसका जो कारण था वो ये था कि हिटलर अपने आप को काफ़ी श्रेष्ठ नस्ल का व्यक्ति मानता था। तो ये व्यक्तिगत लेवल भी था। तो मतलब कह सकते हैं आप कि अगर हिटलर के व्यक्तित्व को देखें तो हम ये भी कह सकते हैं कि हिटलर के व्यक्तित्व में ही ऐसी बातें थी जिसने प्रथम विश्व युद्ध को जन्म दिया। तो उसका एक जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ उसका एक कारण हिटलर भी था। अगर हिटलर नहीं होता, कोई नरम व्यक्ति होता, कोई अच्छे विचार वाला महान व्यक्ति होता, तो हो सकता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर नहीं होती। Sorry, second world war, I am really sorry, second world war नहीं होती। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में तो जो हिटलर था वो एक सैनिक था, I am really sorry, ठीक है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर नहीं होती। अब, अब आप, आपने कई बार सुना होगा कि जो पुतिन है, जो रूस के राष्ट्रपति हैं पुतिन, तो कई बार कहा जाता है कि पुतिन अपने आप को काफ़ी बड़ा दिखाने के लिए, सबसे आगे दिखाने के लिए वो दूसरे देशों पर आक्रमण कर देते हैं, या अमेरिका को नीचा दिखाने के लिए उन्होंने यूक्रेन पर आक्रमण किया है, उसके साथ युद्ध कर रहे हैं।
तो कई बार व्यक्ति तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। तो यहाँ पर हम जो कई बार कह रहे हैं या संभावना कह रहे हैं, ऐसा नहीं है। जो यहाँ पर जो तीन लेवल्स दिए गए हैं, ये तीन लेवल्स कहते हैं कि सबसे पहला जो लेवल है, किसी भी देश में जो निर्णय लिया जाता है उसमें व्यक्ति के व्यक्तित्व का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। अब मोदी जो डिसीज़न लेगा, वो अगर उसी मोदी की ही जगह अगर केजरीवाल प्राइम मिनिस्टर कल को, कल को बन जाए या राहुल गांधी प्राइम मिनिस्टर बन जाए कल को, तो उससे अलग होंगे। व्यक्ति का व्यक्तित्व भी डिसीज़न को प्रभावित करता है। जो दूसरा स्तर है वो है राज्यगत स्तर, मतलब स्टेट लेवल पर। पहले आपने देखा लोकल लेवल पर जो व्यक्ति था, जो मेन एक व्यक्ति था, अब आप नेशनल लेवल पर देख रहे हो, एक स्टेट की, एक देश की बात कर रहे हो, स्टेट की, तो स्टेट वाला लेवल है ये। द्वितीय स्तर राज्य के व्यवहार को अपने विश्लेषण का केंद्र बिंदु मानता है। वॉल्टर्स, वॉल्टर्स के अनुसार राज्य की वे विशेषताएँ बेहद महत्व की होती हैं जो उसकी नीतियों व उद्देश्यों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती हैं। इन विशेषताओं में राज्य की सरकार का रूप, उसके आंतरिक कारक, राज्य में की जा रही प्रमुख आर्थिक गतिविधियों के प्रकार और वितरण प्रणाली शामिल होते हैं। इस स्तर में राज्य को केवल राजनीतिक इकाई के तौर पर ही नहीं अपितु संस्कृति, धार्मिक पहचानों, परंपराओं, इतिहास और भौगोलिक विशिष्टताओं के धारक के रूप में भी समझा जाता है। वॉल्टर्स इस स्तर के अंतर्गत राज्य की आंतरिक राजनीतिक व्यवस्था एवं उससे जुड़े विभिन्न पक्षों पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं। इसके संदर्भ में वे लेनिन के साम्राज्यवाद के सिद्धांत की ओर इशारा करते हैं कि कैसे पूंजीवादी राज्य अपनी आंतरिक जरूरतों और महत्वाकांक्षाओं के कारण अपनी साम्राज्यवादी नीतियों का पालन करते हैं। राज्यों की आंतरिक व्यवस्था भी युद्ध एवं संघर्षों को जन्म देती है, जैसा हम असफल राज्य जैसे उत्तर कोरिया के केस में देखते हैं। उसी प्रकार अमेरिका की आदर्शवादी विदेश नीति और उसका यह कहना कि यह विश्व, वह विश्व का लोकतंत्रीकरण करने में विश्वास रखता है, उसके इराक एवं कई अन्य राष्ट्रों में किए हस्तक्षेप को समझाता है। जो पहला लेवल था वो कहता था कि व्यक्तिगत स्तर है, जो व्यक्ति के द्वारा निर्णय प्रभावित होते हैं, कि हर व्यक्ति की अलग पर्सनैलिटी होती है, कोई व्यक्ति गुस्से वाला होता है, कोई अपनी पावर दिखाना चाहता है, इस तरह से वो डिसीज़न लेते हैं व्यक्तिगत लेवल पर। अब ये दूसरा जो है वो स्टेट की बात कर रहा है। अब पूरे देश या स्टेट की, स्टेट की मतलब पूरा का पूरा एक देश है जिसकी अपनी बाउंड्री वगैरह है, तो पूरा देश उसकी कुछ खासियत होती है जिसके कारण कोई घटना या कोई डिसीज़न लिया जाता है। देखो यहाँ पे कहा जा रहा है जैसे कि कुछ असफल राज्य होते हैं, असफल जैसे कि उत्तर कोरिया। अब उत्तर कोरिया एक असफल राज्य है, तो अब उत्तर कोरिया के कारण कई सारी ऐसी घटनाएँ हो रही हैं, जैसे कि उत्तर कोरिया दक्षिण कोरिया के साथ युद्ध कर रहा है या उत्तर कोरिया अमेरिका को धमका रहा है। तो अब अगर कहा जाए कि आखिर क्या कारण है कि उत्तर कोरिया दक्षिण दक्षिण कोरिया को, सॉरी, दक्षिण कोरिया को क्यों धमका रहा है, या उसके साथ युद्ध क्यों करना चाहता है, या अमेरिका को क्यों धमकाता है? तो इसका एक कारण जो है वो स्टेट लेवल का है। क्या कि वो आंतरिक रूप से या स्टेट के मामले में देखा जाए तो उत्तर कोरिया एक असफल राज्य है, उसने कोई सक्सेस हासिल नहीं की है। हाँ, हालाँकि वो एटम बम या दूसरे जो बम हैं उसमें बनाने में वो दावा करता है कि मैंने ये ये बम बना लिए हैं और बहुत सारी चीज़ें मैंने कर ली हैं, हथियार बना लिए हैं, बट वो सक्सेस थोड़ी ना है, वो चीज़ असली सक्सेस नहीं है। सक्सेस चीज़ क्या होती है कि जब आपके नागरिक सक्सेस हों, जब आप उस लैब मॉडर्निटी पे आएँ जहाँ पर आप सभी को रोटी कपड़ा और मकान दे सकें, आप विकसित बने, तो ये चीज़ होती है सक्सेस। तो वो एक असफल राज्य है और इस असफल होने के कारण ही वो दूसरे देशों को धमकियाँ देता रहता है। तो दूसरे देशों को धमकियाँ दे रहा है, इसे हम स्टेट लेवल पर समझते हैं कि अगर असफल राज्य ऐसा ही कर सकता है। इसके अलावा इसके साथ ही एग्जाम्पल लें अमेरिका का। यहाँ अमेरिका यूएसए की बात हो रही है, वहाँ की प्रेसिडेंट की नहीं, प्रेसिडेंट की बात होती इंडिविजुअल लेवल में। अब स्टेट लेवल पे बात कर रहे हैं एक देश यूएसए की, तो यूएसए हमेशा कहता है कि वो एक लोकतांत्रिक देश है और बात सही है कि एक लोकतांत्रिक देश है। तो बतौर लोकतांत्रिक देश यूएसए इराक जैसे देश में हस्तक्षेप करता है, अफगानिस्तान में हस्तक्षेप करता है। तो ये जो घटनाएँ थी कि इराक में या कई अन्य राष्ट्रों में जो अमेरिका ने हस्तक्षेप किया, वो कैसे, उसके उसके अगेंस्ट में अमेरिका ने क्या एग्जाम मतलब क्या तर्क दिया? तो अमेरिका ने कहा कि हम लोकतंत्र की रक्षा के लिए या लोगों की भलाई के लिए ये कर रहे हैं। तो ये स्टेट लेवल की बात आ गई। इंडिविजुअल लेवल में एक व्यक्ति की बात आती है और स्टेट लेवल में एक स्टेट का जो स्वभाव होता है उसके कारण घटना होती है। जैसे कि अब इराक में अमेरिका ने हस्तक्षेप किया तो उसका एक कारण अमेरिका खुद ही था। ठीक है, यहाँ पर हम रीज़न ढूंढ रहे हैं आखिर क्या कारण होते हैं किसी भी घटना के। तो इराक में अमेरिका ने हस्तक्षेप किया, दखल दिया इराक में जाकर, तो ये अमेरिका ने क्यों किया? तो इसका एक रीज़न अमेरिका का उस समय का कोई प्रेसिडेंट हो सकता है। इसके अलावा अमेरिका खुद भी जिम्मेदार था, क्योंकि अमेरिका ऐसा मानता है कि उसकी ये जिम्मेदारी है कि विश्व में वो शांति व्यवस्था स्थापित करे। तो अमेरिका का खुद का ये स्वभाव स्टेट लेवल का है, जिसके कारण ये घटना हुई थी, इराक में उसने हस्तक्षेप किया था। तो दोस्तों यहाँ हमने इंडिविजुअल व्यक्तिगत भी देख लिया और स्टेट यानी कि राज्य स्तर पर भी हमने लेवल को देख लिया। अब हम बात करते हैं जो तीसरा लेवल है वो है विश्लेषण का व्यवस्थागत स्तर। व्यवस्थागत स्तर पूरा का पूरा जो सिस्टम बन जाता है, तो ऐसा सिस्टम होता है विश्व में जिस कारण से घटना घटती हैं। कई बार किसी घटना के लिए विश्व का सिस्टम भी जिम्मेदार होता है।
यह स्तर विश्व में स्थापित व्यवस्था को विश्लेषण के केंद्र में रखता है और यह परीक्षण करता है कि कैसे वैश्विक व्यवस्था राज्य के व्यवहार को प्रभावित करता है। वॉल्टस यह मत रखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था की प्रकृति अराजकतावादी है, अर्थात राज्यों के ऊपर कोई भी नियंत्रणकारी शक्ति मौजूद नहीं है और यही अराजकतावादी अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था ही राज्य के उद्देश्यों को निर्धारित करती है और इस व्यवस्था में राज्य कुछ विशेष प्रकार का व्यवहार करने की ओर उद्देशित होते हैं। अब जो तीसरा जो लेवल है, स्तर है, वो है व्यवस्थागत स्तर। व्यवस्थागत स्तर है वो कहता है कि विश्व में जो व्यवस्था होती है उसके कारण भी उस उसके कारण भी कई सारी घटनाएँ होती हैं। जैसे कि वॉल्टस ने यहाँ बताया है कि जो विश्व की व्यवस्था है, विश्व में जो सिस्टम है वो कैसा है, अराजकतावादी। अराजकतावादी का मतलब है कि कोई भी देश किसी के नियंत्रण में नहीं है। भले ही अमेरिका कहता रहे कि हम चाइना को कंट्रोल कर सकते हैं, हम भारत को कंट्रोल कर सकते हैं, बट हकीकत है कि ऐसा नहीं है। तो व्यवस्थागत जो स्तर है वो यही कहता है कि विश्व के जो देश हैं वो पूरी तरह स्वतंत्र हैं। स्वतंत्रता का मतलब वो कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हैं और वो कुछ भी कर सकते हैं। इसके कारण भी जो ये अराजकतावादी स्थिति है, इसके कारण भी कई सारे राज्य कई तरह के व्यवहार करते हैं, कई तरह का बिहेवियर फॉलो करते हैं। जैसे कि अब रशिया ने यूक्रेन पर आक्रमण कर दिया, तो ये अराजकतावादी व्यवस्था का एक संकेत दिया कि अब रशिया को पता था कि अगर वो आक्रमण आक्रमण भी कर देता है यूक्रेन पर, तो रशिया के ऊपर कोई आक्रमण, दूसरा कोई देश वैसे डायरेक्टली आक्रमण नहीं करेगा। तो ये जो अराजकतावादी व्यवस्था स्थापित की गई है, भले ही यूएन है या बहुत सारे संस्थाएँ हैं, बट फिर भी एक अराजकतावादी स्थिति हमें देखने को मिलती है, ये बात सही है। और ये जो व्यवस्था थी, इसी कारण फिर रशिया ने रशिया ने यूक्रेन पर आक्रमण किया। तो यहाँ पर ये तर्क आपको सही लग रहा होगा कि जो व्यवस्थागत स्तर है वो बताता है कि किस तरह से जो सिस्टम है पूरे इंटरनेशनल लेवल पर, उसके कारण जो राज्य हैं वो अलग-अलग व्यवहार, अलग-अलग तरह से बिहेवियर रखते हैं। अब देखिए, अब भारत के लिए जो व्यवस्था है वो, या कोई विकासशील देश है उसके लिए जो ये व्यवस्था है वो अलग है। अब अफ्रीका की कोई कंट्री है, अगर वो ऐसा कोई कदम उठाती है, अगर वो किसी दूसरे देश पर आक्रमण कर देती है तो क्या होगा? जो कंट्री है, जो गरीब देश है अफ्रीका का, उस जो जो किसी पर आक्रमण कर देगा तो उसकी स्थिति और ख़राब हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो व्यवस्था है उसके लिए विश्व में वो ऐसी है कि यूएन के द्वारा या डब्ल्यूटीओ टी ओ है या दूसरे कई सारी संस्थाएँ हैं और कई सारे जो देश हैं वो कई तरह के सैंक्शन वगैरह लगाकर जो गरीब देश है उसको परेशान कर सकते हैं। तो व्यवस्था जो सिस्टम होता है वर्ल्ड का, उसका उसी के अकॉर्डिंग जो स्टेट होते हैं वो अलग-अलग तरीके अपनाते हैं विश्व में। इससे यह भी स्पष्ट होता है कि इस अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में कोई परिवर्तन राज्यों के व्यवहार में भी परिवर्तन को जन्म देते हैं। इस व्यवस्था में सबसे महत्वपूर्ण तत्व राष्ट्र राज्य की अधिकृत शक्ति होती है। तो देखिए दोस्तों, ये भी बात है कि अगर अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था में परिवर्तन होगा, जैसे कि शक्ति का संतुलन, अगर आप जानते हैं कि अभी अमेरिका के पक्ष में, कल को अगर चाइना के पक्ष में या भारत के पक्ष में होगा, तो जाहिर सी बात है जो राज्य हैं, जो स्टेट हैं, उनके बिहेवियर में चेंजेस देखने को मिलेगा। और जो वर्ल्ड सिस्टम है उसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंस होती है वो होती है राष्ट्र राज्यों की, जो स्टेट होता है उसकी पावर कितनी है, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। कोई भी देश है, आखिर उसकी कितनी पावर है वर्ल्ड लेवल पर, वही सबसे ज़्यादा मायने होती है, चाहे वो सैनिक पावर हो चाहे वो आर्थिक पावर हो। इसी तरह अभी मैंने एग्जाम्पल दिया था इराक का, थोड़ा राज्य वाले टॉपिक में मैंने एग्जाम्पल अभी इराक का दिया था, इराक और अमेरिका का, तो यहाँ पर भी वो एग्जाम्पल दिया जा सकता है कि देखिए पहला हो गया व्यक्तिगत स्तर, दूसरा राज्य स्तर हो गया। जब हम व्यवस्थागत स्तर में देखते हैं तो व्यवस्थागत स्तर भी कहता है कि देखो शीत युद्ध तो खत्म हो गया था, वर्ल्ड में सुपर पावर एक ही बची थी, वो थी रशिया, वो था अमेरिका, यूएसए। तो अमेरिका को पूरा साफ पता था कि वर्ल्ड पावर हम ही हैं, तो हम इराक में हस्तक्षेप कर सकते हैं। इसके अलावा जो एजेंसीज़ वगैरह हैं जितनी भी, उनके ऊपर भी अमेरिका का वर्चस्व है। तो ऐसी अब इस अमेरिका के लिए जो स्थिति है, जो वर्ल्ड सिस्टम है, वो उसके पक्ष में है। जब अमेरिका इस सब सबको देखता है तो अमेरिका की सारी चीज़ें पक्ष में हैं, तो ऐसी सिचुएशन में उसने इराक में हस्तक्षेप किया। तो आप समझ सकते हैं कि आखिर उसने इराक में हस्तक्षेप क्यों किया। अगर वर्ल्ड सिस्टम उल्टा होता, जब अगर अमेरिका को पता होता कि रशिया काफ़ी ताकतवर है या यूएसएसआर होता मौजूद, तो क्या अमेरिका इराक में हस्तक्षेप कर पाता? भाई रशिया आता, रशिया रोकता। तो वर्ल्ड ऑर्डर कैसा है, दुनिया में व्यवस्था कैसी है, इसका भी काफ़ी इम्पोर्टेंट, काफ़ी इम्पोर्टेंस होता है किसी भी देश के व्यवहार में कि कोई देश कैसा व्यवहार करता है, कैसा मतलब बिहेवियर रखता है। तो दोस्तों आई होप आपको तीनों ही जो ये लेवल्स हैं वो अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर नहीं भी आए हैं तो आप वीडियो को एक बार ज़रूर देख लेना, एक बार और देख लेना, थोड़ी देर बाद ही सही, बट आपको ये समझ में आ जाएगा। आज की वीडियो में जो भी बातें हुई वो आपको आसानी से समझ में आ जाएंगी। ये जो तीन लेवल्स थे वो बहुत इंपॉर्टेंट थे और वो तीनों के तीनों लेवल्स मैंने आपको बता दिए। और याद रखना, जब भी कोई इंटरनेशनल लेवल पर कोई घटना घटती है तो इन तीनों लेवल्स को ध्यान में रखा जाता है कि आखिर व्यक्तिगत स्तर क्या था, कि जिसने ये काम किया उसने उसका अपना एक व्यक्तिगत सोच थी, उस व्यक्ति की अलग पर्सनैलिटी थी। और किसी स्टेट ने कोई आक्रमण किया है तो स्टेट को भी देखते हैं, फिर उस स्टेट का बिहेवियर ही ऐसा है, और फिर देखते हैं कि वर्ल्ड ऑर्डर ही कुछ ऐसा था कि ये घटना हुई। तो कोई भी घटना होती है, जैसे कि अफगानिस्तान से अब विड्रॉ कर लिया अमेरिका ने, तो इस जो ये, ये जो घटना हुई थी, जो इंसिडेंट हुआ था, इसको भी तीनों लेवल्स पर रखकर देखा जा सकता है आसानी से। आई होप आप मेरी बात को समझ पा रहे होंगे। बट यही कहूँगा एंड में, जितनी भी बात समझ में आ रही है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्हें आप माइंड में रख लीजिए। कुछ अगर लाइन आपको आउट ऑफ माइंड जा रही है तो कोई बात नहीं, होता है कि एक बार की आप लोग सारी चीज़ें नहीं समझ पाएंगे। बस यही कहूँगा कि समझने की कोशिश करिए, धीरे-धीरे आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को यहीं पर स्टॉप करता हूं, और अगर आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो फर्स्ट पार्ट आप ज़रूर देख लेना, और वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब कर लेना चैनल को। तो फ़िलहाल मिलते हैं नेक्स्ट video में, आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you.